आज हम लोग देखेंगे topic queen bee production and hive. तो new queen and new bee new hive production of honey bee, यह हम लोगों का टॉपिक है। honey bee का सिंबॉलिक इमेज दिखाया जा रहा है, जिसमें queen bee को बीच में दिखाया जा रहा है, जो ज़्यादा चमकीले और रेडिश कलर लिए हुए है। हाँ, honey bee के छत्ते में तीन टाइप के बीस होते हैं, जिसमें queen बड़े आकार में होते हैं, चमकीले होते हैं, वर्कर होते हैं जो फीमेल होते हैं, स्टेराइल फीमेल होते हैं, मेल जो होते हैं ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और आफ्टर रिप्रोडक्शन ये डाइस कर जाते हैं। अगर डेवलपमेंट अगर देखें तो queen के लिए जो है स्पेशली बीस ऐसे हेक्सागोनल आकार के बीस स्पेशली सेल बनाए जाते हैं। बाकी अंडे दिए जाते हैं। queen जो रानी मधुमक्खी है उसके द्वारा अंडे दिए जाते हैं। नॉर्मली जो है queen का प्रोडक्शन जो उससे पहले queen का प्रोडक्शन से पहले ये भी जान लेना ज़रूरी है कि queen का लाइफ साइकिल पाँच से छः साल होते हैं। बाकी ड्रोन पाँच से छः महीने तक ही सर्वाइव कर पाते हैं। इसी प्रकार वर्कर भी आठ महीने समथिंग तक सर्वाइव कर पाते हैं। तो queen तो लंबे समय तक रह सकते हैं और लेकिन अब सवाल ये उठता है कि नया queen क्यों चाहिए होता है। तो नया queen इसलिए चाहिए होता है क्योंकि जब कम अंडे देने लगे, जब queen कमज़ोर हो जाए तो उसकी जगह नया queen का आना ज़रूरी है। तो जो वर्कर भी होते हैं उस कमज़ोर रानी मधुमक्खी को मारकर जो है नया queen प्रोड्यूस करते हैं। तो इस प्रकार जो है नया queen का प्रोडक्शन होता है। या फिर अन्य केसेस में अगर देखें तो जब किसी अन्य कारणवश queen bee मर जाते हैं कुछ डिसीज इत्यादि से, तो भी नया queen का प्रोडक्शन ज़रूरी होता है। तो कहाँ से नया queen जनरेट होगा? तो queen bee के अंडे से ही ये जनरेट किए जाते हैं। वर्जिन queen bee जो होंगे वो जो अंडे देंगे उसका हैचिंग पीरियड जो है तीन दिन का होता है। लार्वल अवस्था में जो है तीन से वो साढ़े आठ दिन तक लार्वल अवस्था में रहेंगे।
queen सेल कैप्ड रहेंगे, ढका हुआ रहेंगे साढ़े सात दिन तक। प्यूपा जो है आठ दिन में जो है उत्पन्न हो जाएँगे या प्यूपा में बदल जाएँगे ये। अब जो है ये बाहर आ सकते हैं साढ़े पंद्रह से सत्रह दिन में ये तैयार हो सकता है, उड़ने लायक हो जाएगा ये बीस से चौबीस दिन में। और बीस से चौबीस दिन में उड़ कर ये जो है बीस से चौबीसवां दिन में जो है रिप्रोडक्शन कर सकते हैं और रिप्रोडक्शन के पश्चात जो है ये अंडा देना शुरू कर सकते हैं तेईसवां दिन में। तो इस प्रकार रानी मधुमक्खी तेईस दिन में अंडे देना शुरू कर सकते हैं। रिप्रोडक्शन साइकिल अगर देखें तो रिप्रोडक्शन साइकिल जो है इसमें एक reproductive cycle something sunny season होता है, यानी कि जो गर्म, गर्मी का सीज़न होता है वो रिप्रोडक्टिव सीज़न होता है। इस गर्मी के शुरुआत वाले सीज़न में बारह से पंद्रह ड्रोन के साथ में queen honey bee उड़ान भरते हैं और इसमें से कोई एक जो वेल डेवलप्ड ड्रोन होंगे ड्रोन ही मेल होते हैं तो उनके साथ रिप्रोडक्शन होगा और हवा में ही उड़ते हुए रिप्रोडक्शन होगा और आफ्टर रिप्रोडक्शन मेल डाइस मर जाते हैं और फीमेल फीमेल वापस अपने छत्ते में आकर अंडे देने का काम शुरू कर सकते हैं, फिर शुरू कर देती हैं। इस प्रकार रानी मधुमक्खी अंडा जो देती है उसमें से अगर वो फर्टिलाइज्ड एग से बनेंगे तो ये या तो वर्कर होंगे या फिर रानी मधुमक्खी का निर्माण करेंगे। और अगर अनफर्टिलाइज्ड एग से बनेंगे अगर जाइगोट तो फिर ये एक तरह से मेल का निर्माण करेंगे या ड्रोन का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं how do bees produce a queen bee. तो queen bee का निर्माण कैसे होता है वो हम देखेंगे। तो फर्टिलाइज्ड जो रानी मधुमक्खी होंगे वो जो अंडे देंगे, अगर फर्टिलाइज्ड वो जाइगोट होंगे तो फिर वो queen बन सकते हैं। कोई एक ही queen का निर्माण करना रहता है, लेकिन कैसे होता है queen निर्माण तो स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो फिर 20 construct up to 20 wax queen cell, तो 20 वैक्स सेल एक मोम सिक्रेट करके जो है स्पेशली स्पेशल हेक्सागोनल सेल का निर्माण किया जाता है, थोड़ा सा बड़ा साइज में जो है। तो इन 20 जो वैक्स queen सेल रहेंगे उसमें फर्टिलाइज्ड एग को रखा जाएगा बीसों में और उनको दो दिनों तक लगातार जो है दो दिनों तक उनको रॉयल जेली जो स्पेशल फ़ूड मटेरियल होता है, जो नेक्टर और शुगर मॉलिक्यूल्स के कॉम्बिनेशन से बनता है इसमें हाई अमाउंट में प्रोटीन इसके अलावा हाई अमाउंट में विटामिन होते हैं इस रॉयल जेली में। तो इस स्पेसिफिक फ़ूड को इन बीसों क्वीन सेल्स में दिया जाता है, जिनको ग्रहण करके ये जो क्वीन सेल्स में जो लार्वा पनप रहे होते हैं, ये लार्वा जो है फीड करके बढ़ रहे होते हैं। लेकिन दूसरे दिन से होता ये है कि अब केवल एक या दो जो मधुमक्खी होंगे, जो लार्वा होंगे, उसको ही रॉयल जेली का फ़ूड दिया जाएगा, बाकी को नॉर्मल फ्रूट नॉर्मल फ़ूड देना शुरू कर देते हैं। तो ये जो एक या दो जो मधुमक्खी होंगे जो रानी उनको लंबे समय तक रॉयल जेली दिया जाता है और इस रॉयल जेली फ़ूड को खाकर वो अच्छे से डेवलप कर पाते हैं, जिसके ज़रिए ये बड़े अपने साइज़ और शेप में जो है बड़ा हो जाते हैं। लगभग 25 एम तक लंबाई में ये बढ़ सकते हैं। और ये जो पच्चीस एम तक लंबाई में बढ़ जाते हैं और आफ्टर पच्चीस आफ्टर ट्वेंटी फोर डे तो ट्वेंटी फोर डे के पश्चात ये खुद अंडे देने लायक हो जाते हैं और उससे पहले जो है इक्कीस से चौबीसवां दिन में उड़ान भर सकते हैं और उड़ान भर के जो है रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। आफ्टर रिप्रोडक्शन मेल तो मर जाते हैं, फीमेल जो है वापस छत्ते में आकर अंडा देना शुरू करते हैं। एक बार में ही ये रानू रानी मधुमक्खी केवल लाइफ टाइम में एक बार ही रिप्रोडक्शन करते हैं और उस रिप्रोडक्शन में ही इतना स्पर्म कलेक्ट कर लेते हैं कि वो लाइफ टाइम अंडे दे सकती है। तो इस प्रकार honey bee अंडे देते हैं। उस honey bee के अंडे से ही जो फर्टिलाइज्ड एग होंगे उससे ही अगर honey bee किसी कारणवश मर जाते हैं, honey queen honey bee अगर किसी कारणवश मर जाते हैं तो वर्कर बी क्या करेंगे कि उनके अंडे से ही, फर्टिलाइज्ड अंडे से ही रॉयल जेली नामक फ़ूड देकर उसमें से इस मेथड से ही, रॉयल जेली मेथड से ही queen को तैयार, नया queen तैयार कर लेते हैं ताकि वो उनकी संतति बना रहे। तो इस प्रकार queen bee का प्रोडक्शन होता है। और कई बार होता ये है कि दो queen bee तैयार हो जाता है, दोनों queen bee एक साथ रहना पसंद नहीं करते तो दोनों में लड़ाई होता है और लड़ाई होता है, जो जीतता है वह queen बॉय भी सर्वाइव कर पाता है और वो अपने संतति को आगे बढ़ाते हैं, अपना लाइफ साइकिल को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन कभी-कभी देखा गया है कि कुछ ये queen bee अगर दो तैयार होते हैं तो दोनों स्ट्रांग होते हैं तो दोनों अपने फैमिली को अलग कर लेते हैं या फिर कहना चाहिए आधे आधे में बढ़ जाते हैं। ये queen bee का छत्ता अलग अलग हो जाता है और ये दो छत्ते, इस प्रकार दो छत्ते का निर्माण हो जाता है। तो इस प्रकार queen bee एक छत्ते से दूसरे छत्ते में उड़कर एक छत्ते से नया जगह अगर चल जाते हैं तो फिर इस मेथड को स्वार्मिंग कहा जाता है। तो स्वार्मिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें queen bee अपना पूरा जो वर्कर बी होता है, पूरा मेल ड्रोन होता है, पूरा फैमिली के साथ, पूरा ग्रुप के साथ में, पूरा कॉलोनी के साथ में दूसरी जगह जाके अपना आशियाना बसा लेता है। तो इस टाइप के मेथड को जो है स्वार्मिंग कहा जाता है।